Hey friend, welcome back to my YouTube channel mister Dkay. And आज हम जिस शेयर के बारे में बात करेंगे वो Shree ganesh biotech india ltd। जी हाँ, आज हम बात करेंगे क्वार्टर फोर रिजल्ट को लेकर। इसका जो क्वार्टर फोर रिजल्ट आ चुका है, तो आइए आपका ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हुए मैं सीधे आपको इसके क्वार्टर फोर रिजल्ट के बारे में बता देता हूँ। तो हम बात करें इस स्टैंड लोन रिजल्ट के बारे में, तो आप देखोगे जो टोटल वैल्यू दी गई है इन रुपीज़ लाख में दे रखी है। जी हाँ, लाख में दे रखी है, लेकिन मैं आपको वो जो करोड़ में कन्वर्ट करके बताऊँगा। अगर बात करें टोटल इनकम या टोटल रिवेन्यू की, तो अब के बार आप देखोगे जो टोटल इनकम रहा है वो 20 करोड़ 13 लाख का है। प्रीवियस क्वार्टर में आप देखोगे 19 करोड़ 3 लाख का और प्रीवियस मार्च क्वार्टर में 9 करोड़ 25 लाख का। तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर रिवेन्यू में जंप और प्रीवियस मार्च क्वार्टर से भी रिवेन्यू में जंप देखने को मिला है, ये अच्छी बात है। अब हम बात करते हैं एक्सपेंस को लेकर यानी टोटल खर्चे, तो आप देखोगे अब की बार जो एक्सपेंस रहे हैं वो 19 करोड़ 9 लाख के, प्रीवियस क्वार्टर में आप देखोगे 18 करोड़ 8 लाख के, प्रीवियस मार्च क्वार्टर में 8 करोड़ 83 लाख के। तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर जंप और प्रीवियस मार्च क्वार्टर से भी एक्सपेंसेस में जंप देखने को मिला है। अब आप देखोगे इसका जो रिवेन्यू है वो इसके एक्सपेंस से ज़्यादा है, तो इसका मतलब कंपनी को प्रॉफिट हुआ है। कितना प्रॉफिट हुआ वो भी आप देख सकते हो। अगर बात करें नेट प्रॉफिट आफ्टर टैक्स की, तो आप देखोगे अब की बार जो कंपनी को प्रॉफिट हुआ है वो 1 करोड़ 4 लाख का, प्रीवियस क्वार्टर में 95 लाख का और प्रीवियस मार्च क्वार्टर में 3 लाख का। तो quarter on quarter jump profit में प्रीवियस मार्च क्वार्टर से भी अच्छा जबरदस्त जंप देखने को मिल रहा है इसके प्रॉफिट में। अगर बात करें वाई ऑन वाई की, तो आप देखोगे वहां पर भी हमें जो है ना जबरदस्त जंप देखने को मिल रहा है इसके नेट प्रॉफिट में। तो आप देखोगे इसका जो क्वार्टर फोर रिजल्ट है बहुत अच्छा है। अगर बात करें ईपीएस की यानी अर्निंग पर शेयर की, तो आप देखोगे 5 पैसे रहा है प्रीवियस क्वार्टर में, वहां पर भी 5 पैसे और प्रीवियस मार्च क्वार्टर में आप देखोगे 0 पैसे रहा था। तो आप देख सकते हो इसका जो क्वार्टर फोर रिजल्ट है ना बहुत अच्छा है, कंपनी को जो है ना बहुत अच्छा प्रॉफिट हुआ है। तो आने वाले टाइम में हमें जो है इसके शेयर प्राइस में अच्छी तेजी देखने को मिल सकती है। तो आप अगर इसके साथ होल्डिंग में चलते हो तो सबसे बेस्ट रहेगा, लॉन्ग टाइम के लिए बने रहो। लेकिन इसके ऊपर एक सबसे बड़ा खतरा एक है, वो क्या है कि इसकी जो सारी की सारी होल्डिंग है वो पब्लिक के पास है। जी हाँ, सारी की सारी होल्डिंग पब्लिक के पास है। यही एक इसकी सबसे बैड न्यूज़ है कि सारी की सारी होल्डिंग पब्लिक के पास है, ना, ना तो इसके अंदर प्रमोटर्स हैं और ना ही कोई एफ I D I की होल्डिंग है। सारी की सारी जो होल्डिंग है वो पब्लिक की है। ये इसकी एक बैड न्यूज़ हो सकती है। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए और ऐसे लेटेस्ट क्वार्टर रिजल्टों के बारे में जानकारी पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। And thank you for watching the video.